Hello everyone welcome to my channel आज हम लोग सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर वन का सिक्स्थ पार्ट ठीक है? तो जो इसके बाकी फाइव पार्ट्स हैं, उसका जो आपको लिंक है, ठीक है, उसको हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो अभी हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट का सिक्स्थ पार्ट ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट है क्या आपका? Solve the following pair of linear equations by the substitution method हमें कुछ ही पेयर ऑफ़ linear equations हमारी गिवन है, इन्हें हमें कैसे सॉल्व करना है? सब्सटीट्यूशन मेथड से सॉल्व करना है। ठीक है तो क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट का जो सिक्स पार्ट है, उनके इक्वेशन को नोट कर लेते हैं। क्या है इक्वेशन हमारी? क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट का सिक्स पार्ट ठीक है, इसकी इक्वेशंस क्या इनको नोट कर लेते हैं। फ़र्स्ट इक्वेशन क्या हमारी? Three x upon two minus five y upon three equal to minus two ठीक है, ये हमारी मान लो कोई इक्वेशन वन हो गई। ये हमारी इक्वेशन क्या होगी? X upon three plus y upon two equal to thirteen upon six ठीक है, ये हमारी कोई इक्वेशन टू हो गई है। ठीक है, ये दो हमारी कोई इक्वेशंस है। सबसे पहले इन दोनों इक्वेशन को हम थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं। ठीक है, कैसे करेंगे? सबसे पहले इक्वेशन ले ले वन ले लेते हैं। इक्वेशन वन क्या है आपकी? Three x upon two minus five y upon three equal to minus two. ठीक है, यहाँ पे एक्स एंड वाई हमारे क्या है? कोई वेरिएबल है। ठीक है तो यहाँ से जब हम टू और थ्री का एलसीएम लेंगे तो हमारा क्या आएगा? सिक्स। अब हम इस सिक्स को सबसे पहले किससे डिवाइड करेंगे? टू से। ठीक है, इस टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? टू थ्री जा सिक्स। अब वो थ्री आएगा, उस थ्री का ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री इंटू थ्री एक्स करेंगे तो कितना हो जाएगा? नाइन एक्स। ठीक है, माइनस माइनस है तो माइनस लगा दिया यहाँ पे। अब थ्री सिक्स को किससे डिवाइड करेंगे? थ्री से, तो कितना आएगा? टू। थ्री टू जा सिक्स होता है ना, तो इस टू का किसमें मल्टीप्लाई कर देंगे? फाइव वाई के साथ में, तो क्या आ जाएगा? Minus ten y equal to minus two. अब इस सिक्स का हम राइट हैंड साइड में लेके आ जाते हैं सिक्स को। ठीक है, जब यहाँ पे डिवाइड में इधर आएगा तो क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है ना, तो फिर यहाँ से सिक्स को इधर लेके आ जाते हैं, nine x minus ten y. ठीक है, जब सिक्स को माइनस टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स का तो कितना हो जाएगा? माइनस सिक्स टू जा ट्वेल्व, माइनस है तो माइनस आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारी सपोज़ कोई इक्वेशन बन गई थ्री। इक्वेशन कौन सी बन गई? थ्री। अब देखिए यहाँ से इक्वेशन टू आपकी क्या है? X upon three plus y upon two equal to thirteen upon six.
यही है ना? अब इन दोनों का जब एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा? थ्री एंड टू का सिक्स आएगा। अब सिक्स को सबसे पहले किससे डिवाइड करेंगे? थ्री से तो कितना आएगा? टू। तो जो टू आएगा, उसका ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स के साथ में तो कितना हो जाएगा? X into two two x. ठीक है? प्लस है तो प्लस लगा लिया। अब सिक्स को किससे डिवाइड करेंगे? टू से तो टू थ्री जा सिक्स। ठीक है? तो कितना आएगा? थ्री। तो थ्री का किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे? वाई के साथ कितना आ जाएगा? Three into y, three y equal to thirteen upon six. ठीक है? अब ये देखिए, जब ये सिक्स इधर आएगा या सिक्स दोनों में हमारा डिनोमिनेटर में है तो ये क्या हो जाएगा? सिक्स से सिक्स कैंसिल हो जाएगा। ठीक है? या इसको जब इधर भी लाएँगे तो इधर डिवाइड में जब इधर आएगा तो ये मल्टीप्लाई में ऊपर आएगा, है ना? तो तब भी ये कट जाएगा। ठीक है? तो आप इस तरह से भी काट सकते हैं और वैसे भी काट सकते हैं, दोनों से ही ठीक होगा। तो हमारा ये ऊपर क्या बचा? Two x plus three y equal to thirteen. ये हमारी कोई बन गई क्वेश्चन नंबर फोर। ठीक है? अब यहाँ से देखिए y इक्वेशन फोर। ठीक है? यहाँ से हम क्या करते हैं, किसी एक वेरिएबल की वैल्यू को सब्सटीट्यूट कर देते हैं। ठीक है? तो यहाँ से देखते हैं इक्वेशन क्या है, two x plus three y equal to thirteen है तो टू एक्स इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, thirteen minus three y. Three y को इधर लेके आ जाते हैं तो यहाँ से एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, thirteen minus three y upon two, इधर मल्टीप्लाई में तो इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड। ठीक है, x की वैल्यू क्या आ गई, thirteen minus three y upon two. अब ये जो x की वैल्यू आ गई, इस x की वैल्यू को इन दोनों इक्वेशन में किसी भी इक्वेशन में पुट कर सकते हैं, तो इसकी वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर थ्री में पुट करते हैं x की वैल्यू को। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देते हैं putting the value of x in equation three. ठीक है, तो यहाँ पे इक्वेशन नंबर हमारी थ्री क्या है, nine x minus ten y equal to minus twelve, यही आपकी है ना इक्वेशन नंबर थ्री। हमें थ्री में पुट करना है एक्स की वैल्यू को, तो यहाँ पे जो एक्स की प्लेस पे हम क्या पुट कर देंगे, thirteen minus three y upon two. तो यहाँ से नाइन तो ऐसे ही रहेगा, इसकी जगह पुट कर देते हैं thirteen minus three y upon two minus ten y, यही है ना, इक्वल टू माइनस ट्वेल्व। ठीक है, तो यहाँ से देखिए अब नाइन का क्या करेंगे, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, ऊपर तो कितना हो जाएगा, थर्टीन नाइन जा वन वन सेवन। ठीक है, अब नाइन का किसके साथ करेंगे, माइनस थ्री वाई का, तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, वाई का वाई आ जाएगा, अपॉन टू है तो ये टू लगा देंगे, minus ten equal to minus twelve. अब हम क्या करेंगे, सॉरी टेन वाई भी तो है, ठीक है, तो यहाँ से एलसीएम क्या आएगा हमारा, इसके नीचे वन मान लेते हैं, जब टू और वन का एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, टू ही आएगा, है ना। तो ये कितना हो जाएगा, one one seven minus twenty seven y. ठीक है, तो यहाँ टू का किस क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, टेन टू जा twenty y equal to minus twelve.
है ना? अब यहाँ से देखिए, इस टू को राइट हैंड साइड में लेके आ जाते हैं तो ऊपर क्या है हमारा? One one seven minus twenty seven y minus twenty y equal to two को ट्वेल्व के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा? माइनस ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर। जो वन वन सेवन है उसको हम राइट हैंड साइड में लेके आ जाते हैं, ठीक है? तो यहाँ से ट्वेंटी सेवन में जब ट्वेंटी ऐड करेंगे, दोनों माइनस माइनस के हैं तो क्या होंगे हमारे ऐड होंगे ना ये, और सिंबल किसका आएगा? माइनस का ही आएगा। तो माइनस ट्वेंटी सेवन में जब माइनस ट्वेंटी ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा? माइनस फोर्टी सेवन, ठीक है? वाई है तो वाई लगा देंगे, माइनस ट्वेंटी फोर। अब जो वन वन सेवन जब राइट हैंड साइड में आएगा तो ये भी माइनस का हो जाएगा, है ना? ठीक है, तो जब माइनस फोर्टी सेवन वाई इसको ऐसे रख लेते हैं। अब इन दोनों, ये भी माइनस माइनस के तो हमारे ऐड होंगे, तो माइनस वन फोर वन, है ना? इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा? वन फोर वन। तो y इक्वल टू कितना हो जाएगा? अब ये देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा हमारा? प्लस हो जाएगा। अब यहाँ से y इक्वल टू क्या लिख सकते हैं? वन फोर वन अपॉन इस फोर्टी सेवन को इधर लेके आ जाते हैं, फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन थ्री जा one four one, one forty one, ठीक है? तो y इक्वल टू कितना आ गया? थ्री, ठीक है? अब इस y की वैल्यू को जो हमने निकाली है ना y इक्वल टू थ्री, इस y की वैल्यू को जो हमें थ्री और फोर इक्वेशंस थी ना, इन दोनों में किसी इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो यहाँ पे y की वैल्यू को ना हम इक्वेशन फोर में पुट करेंगे, ठीक है? इक्वेशन फोर में, तो यहाँ पे लिख देते हैं putting the value of y in equation four, ठीक है? इक्वेशन फोर क्या हमारी, इसको नोट कर लेते हैं। Two x plus three y equal to thirteen, two x plus three y equal to thirteen, यही हमारी इक्वेशन फोर है ना। इस इक्वेशन फोर में हम y इक्वल टू क्या रख देंगे? थ्री, y के प्लेस पे क्या रख देंगे? थ्री। तो क्या हो जाएगा? Two x plus three into y की जगह थ्री इक्वल टू थर्टीन, है ना। तो यहाँ से देखिए टू एक्स थ्री थ्री जा नाइन इक्वल टू थर्टीन, तो टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा? थर्टीन, इस नाइन को इधर लेके आ जाते हैं माइनस नाइन, तो two x equal to nine, thirteen में से नाइन जाएगा तो कितना बचेगा? फोर। तो यहाँ से एक्स इक्वल टू क्या लिख सकते हैं? फोर अपॉन टू, टू को इधर लेके आ जाते हैं, डिवाइड कर देते हैं, तो टू टू जा फोर, है ना। तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया? टू। तो जो हमारे एक्स एंड वाई कोई दो वेरिएबल थे, ठीक है, तो यहाँ से एक्स इक्वल टू कितना निकाला हमारा? टू हमने निकाला है, और वाई इक्वल टू कितना निकला हमारा? थ्री, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सिक्स पार्ट।